परवर की सबजी, चोखा, चटनी और मिठाई आप सभी ने हजारों बार खाया होगा लेकिन आज मैं परवर की ऐसी नई रेस्पी शेयर करने वाली हूँ आप लोग के साथ में जो आप सभी को बहुत बहुत जादा पसंद आने वाली है अगर वीडियो आज की पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और जादे से जादे लोगों में सेयर करना मत भोलिएगा तो चलिए शुरू करते हैं तो इस शनेक को बनाने के लिए यहाँ पे मैं ली हूँ परवर परवर यह मैं ली हूँ धाई सो गराम परवर लेते समय इस बात का ध्यान रखिएगा परवर मुलायम रहे उसमें बीज न रहे अगर बीज रहेगी तो मैं आगे बताऊंगी उसको क्या करना है परवर को मैं अच्छा से धो ली हूँ साप कर ली हूँ और इसको साप कपड़े से पोच ली हूँ परवर को इस तरह से उपर से आप चाहे तो छिल सकते हैं उपर का जो छिलका है पतला वाला उसको निकाल सकते हैं लेकिन इस रेस्पी में छिलने की कोई भी ज़रूरत नहीं है परवर को हम सीधा कट करके बनाएंगे तो चलिए परवर को हम काट लेते हैं तो परवर को काटने के लिए मैं चाकू का मदद ली हूँ, आप किसी भी चीज से आप परवर को काट सकते हैं, तो परवर को बीज में से इस तरह से चीरा लगाएंगे, देख लेंगे परवर को, तो देख सकते हैं इसमें बीज नहीं है, है भी तो बहुत काफी ये मुलायम तो इसमें का निकालने की जरूर्द बिल्कुल भी नहीं है अगर बीज कड़ी रहे तो आप बीज को निकाल दीजिए परवर में से और सिर्फ इसका जो गुद्दा है ना उसको ले सकते हैं परवर को इसी तरह से छोटे बड़े टुकडों में काट लेना है सभी परवर को ज नरम है अब इसे पीछने के लिए मैं ली हूँ यहां पर एक मिक्सी जोर आप चाहे तो परवर को शिल बट्टे पर भी पीछ सकते हैं इसी के साथ में डाल दी हूँ 10-12 लहसुन छिला हुआ इससे काफी जादा टेस्टी लगती है लहसुन से गर लहसुन नहीं खाते हैं त कड़ी पत्ता तो हमारे पास कड़ी पत्ता थी में श्टोर करके रखी थी और कड़ी पत्ता में इस्तेमाल की हूँ इसी के साथ में ली हूँ 10-15 साबूत धनिया अक्खा धनिया है एक चम्मच भर के जीरा इन समसालों से यह जो हमारी स्नेक बनेगी काफी ज्यादा लेंगे ताकि एकदम मसाला अच्छा से पिसा जाए तो देख सकते हैं थोड़ा यह दरबरा है जादे इसको इसमूद नहीं पीसना है इस तरह से पीस के तयार कर लेंगे एक बरतन में निकाल लेंगे सभी मसाला को अब इसमें पानी डालके हम थोड़ा सा मिक्सिंजोर में वो भी हम डाल दिये हैं और इसको अच्छा से फेट लेंगे चमच की मदश से फेटने के बाद इसको हम रख देते हैं धक के साइड में तद तक हम आगे की तियारी कर लेते हैं तो यहां पे मैं ली हूँ पोहा तो पोहा आप किसी भी तरह का ले सकते हैं मोटे पतले जो भ जी निली हूं और इसको अच्छा से साप कर लिए हूं अब एक मिक्सिं जॉर में डाल के पोहा का हम पाउडर बना लेंगे पोहा को भीगोना बिलकुल भी नहीं है ऐसे ही पाउडर बना के तैयार कर लेना है तो देख सकते हैं कि पोहा पूरी तरह से पिस गई है पाउडर थाक Already कि तना इस नेक बनाना चाते हैं उसके षाफ से ले सकते हैं इसमें हम डाल देंगे जो आइन थोड़ा सा क्रस करके मसल के बन काफी ज़ुपलया बनती है और पेट के लिए तो बहुत अmm रुओत ही अच्छ ह्क्री नहीं बहुत ही चाट मसाला, आधी छोटी चमस और हींग डाल देंगे आधी टीसबून, हींग का जो टेस्ट हैना काफी जाद अच्छा लगता है, हींग बिल्कुल भी मत हटाईएगा, हींग जरूर से डालिएगा, अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार, नमक, नमक डालने के पानी डालते हुए थोड़ा-थोड़ा अच्छा से इसको आटा की तरह इसको सान लेंगे, ना जादे कड़ा रहे और ना जादे बहुत मुलायम रहे, तो अच्छा से इसको सान लेंगे थोड़ी-थोड़ी पानी डालते हुए, पोहा बहुत जादा पानी सोकती है, इसलि पानी थोड़ा जादे डालिएगा अभी जो पोह का याटा हम बना कर रखे हैं अब इसको एक सिलेंडर का सिफ दे देंगे इस तरह से तो अगर हाथों में चपक रही है तो थोड़ा सा तेल भी लगा सकते हैं लेकिन हाथों में बिल्कुल भी नहीं चपकती है अब यहां पर स्यो मेकर का जो यह साचा है जाली वाला तो यहां पर मैं जो छोटे छोटे होल वाला जाली रहता है उसका इस्तेमाल नहीं कर रही हूं मैं इस तरह लंबे वाले जाली का इस्तेमाल कर रही हूं जो चोड़ा साइज कराती है अब जो उपर प्लेन है उसको हम उपर तो आटा चपकेगी नहीं स्यो मेकर मशीन में बहुत असानी से बन जाए गी चाहे तो आप शटा-भी सकते हैं लेकि तेल लगाने से यह होती है कि आटा बिल्कुल भी लगेगी नहीं मसीन में तो दोनों धकन में भी और मसीन में अंदर में तेल अच्छा से पूरी तरह से ल मशीन का ढखकन बंद कर देंगे अच्छा से बंद कर देंगे ताकि बनाते समय खुलेना तो मैं आप तो भूझ कि डी हूं अब चलिए गयस की तरह चलते हैं तो घष दो constear हम सी ऑसे गरम in Japan को तो मिज़ने हम इसको हम तो इसको हम यह सकते हैं बहुत असानी से निकल हुआ तो गार मिज़ने ने अगर जादे तेल आप कराही में डाले हैं तो ही आप जादे इसमें नमकीन को डालिएगा अब इसको कुछ सिकंड बाद में इसको चलाते हुए इस तरह से उलटते पलटते सुनाहरा लाइट कलर इसको फ्राइ करेंगे जब इस हलका सा सुनाहरा हो जाए उसके बाद गैस का फ्लेम बीच में रख देंगे मेडियम लो टू फ्लेम पे उसके बाद में इसको फ्राइ करके निकाल लेंगे इस परवर की नमकीन को जादे टाइम तक फ्राइ नहीं करना है तो मिलनट में यह फ्राइ होके तयार हो जाती है काफी जादे क्रिस्पी है और फिर दूसरा भी ऊसाली से निकल रही है आप चाहे तो पतले पतले शयो नंकीन जी से बनती है। एक बार आप बना लेंगी अपने घर में हर बार बनाने का सोचेंगे। खास बात फ्रेंड इसमें ये है कि आप महिनों तक स्टोर करके खा सकते हैं अक्सर हम चार पीते हैं तो कुछ चटपटा खाने का मन करता है तो दुकान पे भागना पड़ता है तो इस तरह से आप बना कर रख लीजिए किसी कंटीनर में भरके आप महिनों तक खाए बिल्कुल भी खराब नहीं होगी अब गैस को कर देंगे बंद सभी नमकीन को मैं इस तरह से बना ली हूँ तो लीजिए फ्रेंड बिल्कुल कयार है हमारी परवर की और कोहा की करारी करारी टेस्टी टेस्टी चरपटी सी नमकीन ये नमकीन खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही ज़्यादा रिस्पी बनी है एकदम खस्ता बनती है इसमें खास बात यह है कि मैंने इसमें बहुत सारी परवर का इस्तेमाल की हूँ और पोहा का इस्तेमाल कर रही हूँ इसलिए काफी ज़्यादा इसमें टेस्ट आई है जैसे आप मार्केट से नमकीन चीर्च लेकर आते हैं उसी तरह से एकदम चटपटा बनी हुई है तो दे मेर्स थी ने खाके भी दिखा दे रहाई हूं कितनी करारी करारी बनी हुई है वाव बहुत करारी करारी बनी है इस इसने को आप बना कर रख देगे तो बच्चे दीन भर ढोडोके खाए इटनी ज líder करेगा और आपका भी दिल करेगे कि मैं बार बार खाऊं बहुत काफी टेस्टी लगती है अब इसको किसी भी डब्बे में कंटीनर में भरके रख देजिए महिनों तक खाईए बिल्कुल भी खराब नहीं होने वाली है तो जादे बनाईएगा कम बिल्कुल भी मत बनाईएगा क्योंकि पड़ोसी लोग भी मा जाएगी वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं तो आज की परवर की नमकीन की रेश्पी आप लोगों कैसी लगी कमेट करके जरूर से बताईएगा पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा जादे से जादे लोगों में सेर करिएगा फिर कल मुलाकात होगी एक न ड़ा होगी नमकी होगी एकट झांस्तम है झाल झालसे मत क चुछ लोगों ओ तौक किता हैं लोगगी हैं येल जादे लोगी नमकी काल से झालासे हैं एकल